नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम लग्न कुंडली से बनने वाले योगों के बारे में चर्चा करेंगे या उनके बारे में ज्ञान हासिल करेंगे। अधिक जानकारी के लिए हमारी Shri Ganesha Vedic Jyotish dot blogspot dot com पर या इस वीडियो के कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक ओपन करके हिंदी या मराठी में ज्योतिष प्रवीण अभ्यासक्रम से सब लेख पढ़ सकते हैं। रज्जूयोग, सब ग्रह चार राशियों में हो तो रज्जूयोग होता है। इस योग में उत्पन्न मनुष्य भ्रमणशील, सुंदर, परदेश जाने में सुखी, क्रूर, दुष्ट स्वभाव एवं स्थानांतर में उन्नति करने वाला होता है। मूसल योग, समस्त ग्रह स्थिर राशियों में हो तो मूसल योग होता है। इस योग में जन्म लेने वाला जातक मानी, ज्ञानी, धनी, राजमान्य, प्रसिद्ध, बहुत पुत्र वाला एवं शासन अधिकारी होता है। नलयोग, जब समस्त ग्रह द्विस्वभाव राशि में हो तो नलयोग होता है। इस योग वाला जातक हीन या अधिक अंग वाला, धन संग्रहकारी, चतुर, राजनीतिक दाव पेंचों में प्रवीण एवं चुनाव में सफलता प्राप्त करने वाला। मालायोग, जब बुध, गुरु और शुक्र चौथे, सातवें और दसवें स्थान में हो और शेष ग्रह इन स्थानों से भिन्न स्थानों में हो तो मालायोग होता है। इस योग के होने से जातक धनी, वस्त्र आभूषण युक्त, भोजन आदि से सुख, अधिक स्त्रियों से प्रेम करने वाला एवं एमपी होता है। पंचायत के निर्वाचन में भी उसे पूर्ण सफलता मिलती है। सर्पयोग, जब रवि, शनि और मंगल चौथे, सातवें, दसवें स्थान में हो और चंद्रमा, गुरु, शुक्र और बुध इन स्थानों से भिन्न स्थानों में स्थित हो तो सर्पयोग होता है। इस योग के होने से जातक कुटिल, निर्धन, दुखी, दीन, भिक्षाटन करने वाला, चंदा मांगकर खा जाने वाला एवं सर्वत्र निंदा प्राप्त करने वाला होता है। गदायोग, जब समीपस्थ दो केंद्र एक चार या सात दस में समस्त ग्रह हो तो गदा नामक योग होता है। इस योग वाला जातक धनी, धर्मात्मा, शास्त्रज्ञ, संगीत प्रिय और पुलिस विभाग में नौकरी प्राप्त करता है। इस योग वाले जातक का भाग्योदय अट्ठाईस वर्ष की अवस्था में होता है। शकटयोग, लग्न और सप्तम में समस्त ग्रह हो तो शकटयोग होता है। इस योग वाला रोगी, मूर्ख, ड्राइवर, स्वार्थी एवं अपना काम निकालने में बहुत प्रवीण होता है। पक्षीयोग, जब समस्त ग्रह चतुर्थ और दसम स्थान में हो तो विहग पक्षी ग्रह योग होता है। इस योग में जन्म लेने वाला जातक राजदूत, गुप्तचर, भ्रमणशील और कलहप्रिय एवं सामान्यतः धनी होता है। शुभ ग्रह युक्त स्थानों में हो और पाप ग्रह तीन छः ग्यारहवें स्थान में हो तो जातक न्यायाधीश और मंडल अधिकारी होता है।
श्रृंगाटक योग। समस्त ग्रह एक पाँच नौवें स्थान में हो तो श्रृंगाटक योग होता है। इस योग वाला जातक सैनिक, युद्ध, कलह प्रिय, राज कर्मचारी, सुंदर पत्नी वाला एवं
कर्मठ होता है। वीरता के कार्य में इसे सफलता प्राप्त होती है। इस योग वाले का भाग्य तेईस वर्ष की अवस्था से उदय हो जाता है। हलयोग। समस्त ग्रह दो, छः, दसवें स्थान या तीन, सात, ग्यारहवें स्थान अथवा चार, आठ, बारहवें स्थान में हो तो हलयोग होता है। इस योग में जन्म लेने वाला जातक बहुभक्षी, दरिद्र, कृषक, दुखी और भाई बंधुओं से युक्त होता है। कृषि संबंधित शिक्षा में इस जातक को विशेष सफलता प्राप्त होती है।